एक Engineering College में जाद तर क्या होता है एक तुहें टॉप के colleges जैसे IIT हो गया और हो गए नमबर वान, नमबर टू लेकिन ज्यादातर लोगो उसमें एडमीशन नहीं मिलता तो एडमीशन लेते हैं एक ऐसे College में जो इतना अच्छा नहीं है अब उस college में क्या बात हो रही होती है admission भी खुदी लिया है लेकिन 24 गंटे उस college की बुरा ही हो रही होती है कि इस college की ये problem है वो problem है admission के time पे तो हमको ये बोला था अब देखो कुछ भी नहीं कर रहे यहां का यह अच्छा नहीं है यहां का वो अच्छा नहीं है सबसे बुरा यहां का placement बिल्कुल बेकार है उस college में सब लोग बोल रहे हैं सौ के सौ लोग बोल रहे हैं कि इस college से निकल करके एक बड़ी company छोड़ो 6000 की नौकरी मिलना भी बहुत बुश्किन है कि बागी पूरी दुनिया इसी college से निकलूँगा और इंडिया की top multinational company में मेरे लिए job मिलना आसान है 99% लोग बोल रहे हैं मुश्किल है तो बोलने दोना यार उनको करने तो 6000 की नौकरी उनको लड़ने तो उसके लिए मैं तो top company में जाऊंगा अब क्या होगा जब आप ऐसा बोलोगे बहार से बोलोगे असान है अंदर से आवाज आएगी मुश्किल है फिर बहार से बोलोगे असान है अंदर से आवाज आएगी मुश्किल है और मैं कोई जिरॉटिकल बात नहीं करना कि ऐसा होगा, प्राक्टिकली आप किसी भी बड़ी से बड़ी कंपनी को उठा के देख लो, आज इंडिया की या वर्ल्ड की, कोई भी टॉप कंपनी को उठा के देख लो, क्या वहाँ पे जितने भी लोग हैं, वो सब टॉप कॉलि कोलेजिस से निकले वहें हैं जो आप से भी नीचे वाले लेवल के हैं या आप कोई लेवल के हैं, अरे तो मेरे भाई, जब असी 40 लोग कर सकते हैं, तो आप क्यो नहीं कर सकते? जब आप बोलते हो आसान है तो आपको ऐसे हजारों लाखों लोग दिखेंगे जो इससे भी नीचे वाले कॉलेजिस से निकले हैं और आज पता नहीं अपनी खुद की बड़ी-बड़ी कंपनी इसकोल रखी हैं उन लोगों एक इंजिनिरिंग कॉलेज में जातर क्या होता है एक तो हैं टॉप के कॉलेजिस जैसे IIT हो गया और हो गए नमबर वान, नमबर टू लेकिन ज्यादा तर लोगो उसमें एडमिशन नहीं मिलता तो वह एडमिशन लेते हैं एक ऐसे कॉलेज में जो इतना अच्छा नहीं है